Hello everyone, I am Viplav Singh. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे how to get a job after CTET. CTET को पास करने के बाद आप एक नौकरी कैसे ले सकते हैं। CTET को पास करने के बाद Private School के अंदर, गवर्नमेंट स्कूल के अंदर या फिर यूट्यूब के अंदर कौन-कौन से ऐसे ऑप्शन हैं जहां से आप एक जॉब ले सकते हैं। क्योंकि CTET के एग्ज़ाम के बाद या कोई भी TET एग्ज़ाम हुआ उसके बाद कोई भी सर्टेनिटी नहीं है जॉब की, लेकिन आपने CTET पास ही किया था एक जॉब लेने के लिए, तो क्यों ना उस एम के बारे में बात की जाए जो आपका मेन एम था और जिसकी वजह से आपने TET एग्ज़ाम क्लियर किया था। एंड वो एम क्या था? To get a job, एक नौकरी पाने के लिए। एक नौकरी ही CTET एग्ज़ाम के देने का मेन रीज़न थी और आपने CTET का एग्ज़ाम अब दे दिया है, तो how you can get a job, आपको नौकरी कैसे मिलेगी। तो दोस्त इस पूरी वीडियो में यही बात होगी। CTET जब भी आप क्लियर करते हैं तो आपके सामने बहुत सारे रास्ते खुल जाते हैं और एक रास्ता खुलता है आपके सामने जॉब का, नौकरी का। आज के टाइम पर एक नौकरी पाना टीचिंग लाइन में बहुत मुश्किल हो गया है, लेकिन आप लोग CTET को क्लियर करने के बाद दो जगह पर नौकरी पा सकते हैं। पहली तो हो गई आपकी Private School के अंदर और दूसरा हो गया आपका गवर्नमेंट स्कूल के अंदर। अब Private School के अंदर अगर आपको नौकरी लगना है तो इसके लिए कोई भी रिटन टेस्ट आपका नहीं होता है। Private Schools के अंदर आप डायरेक्ट अभी भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट एग्जाम जैसे कि हुआ KVS, NVS, DSSSB, super TET, आप इन सब एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। तो जिनको तुरंत नौकरी चाहिए वो Private School की तरफ जा सकते हैं और जिनको थोड़ा सा वेट करना है सरकारी नौकरी के लिए उनको इन एग्जाम्स के निकलने का वेट करना चाहिए। ये एग्ज़ाम कब निकलेंगे? काफ़ी जल्दी निकलेंगे, काफ़ी जल्दी आपको एग्ज़ाम ये नौकरी के देखने को मिलेंगे, लेकिन हमें ये टाइम वेस्ट नहीं करना है। पूरी वीडियो देखना, अच्छी बात बताऊंगा। Private School के अंदर आपको अप्लाई करना है। आपको कहां पर अप्लाई करना है? Private School के अंदर अप्लाई करना है। देखिए, जितने भी आज के टाइम पर अच्छे Private School है उनकी एक ही रिक्वायरमेंट होती है और वो होती है CTET। जिसने CTET क्लियर किया है वही Private School के अंदर एक टीचर के रूप में नौकरी ले सकता है, अन्यथा नहीं ले सकता। तो CTET पास करते ही आप अपने एरिया में सबसे पहले अपने एरिया में स्कूल देखोगे कि कौन कौन से Private School अवेलेबल हैं। जितने भी Private School अवेलेबल हों आप वहाँ पर जाइए और उनके मैनेजमेंट से बात कीजिए और वहाँ पर आप क्या कीजिए, अप्लाई कीजिए। वहाँ पर आपका इंटरव्यू ले लिया जाएगा, वहाँ पर आपसे बात की जाएगी, आपके टैलेंट को देखा जाएगा और मैक्सिमम चांस ऐसे रहते हैं कि आप ट्राई करने से घबराते हैं। आप CTET पास करें, उसके बाद आप अगर कॉन्फिडेंट हैं तो आप किसी भी अच्छे स्कूल में जाके वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और यकीन मानिए, आप अपने आसपास में अगर आपने 10 स्कूल भी निकाल लिए, 10 स्कूल से अगर आपने कांटेक्ट कर लिया, तो उन 10 में से मैं आपको गारंटी देता हूँ 4 स्कूल तो ऐसे होंगे जो आपको लेने के लिए रेडी हो जाएंगे। क्योंकि आज के टाइम पे एक अच्छे टीचर की ज़रूरत हर स्कूल को है, हर जगह को है। तो दोस्त बिल्कुल भी घबराना नहीं है, प्राइवेट सेक्टर में अपनी पूरी ट्राई करनी है। ये गवर्नमेंट के जो भी एग्जाम हैं ये भी इस साल आएंगे। अगर आप प्राइवेट नौकरी नहीं करना चाहते हैं CTET करके और आप चाहते हैं कि आप अपनी दूसरे एग्जाम की तैयारी करें, लेकिन फिर भी आपके पास कुछ पैसे, पैसे आ जाएं, तब उस, उस रूप में आप क्या करें। अभी तो आपने देखा कि अगर आप प्राइवेट नौकरी करते हैं तो आपको पूरा दिन देना पड़ेगा, लेकिन आप तैयारी तो गवर्नमेंट एग्जाम की करना चाहते हैं CTET के बाद, लेकिन आपको पैसे चाहिए। तो ऐसे में आपके पास क्या ऑप्शन हो सकता है? ऐसे में भी आपके पास ऑप्शन है और ये वाला ऑप्शन बहुत अच्छा है। देखिए, ऐसे में आप एक काम कर सकते हैं, आप यूट्यूब पर पढ़ा सकते हैं, आप अनअकैडमी पर पढ़ा सकते हैं। यूट्यूब पर जब आप पढ़ाना शुरू करेंगे 3 मंथ तक आपको कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन आफ्टर 3 मंथ्स आपके पास एक नॉर्मल से नॉर्मल 10 से 20 हज़ार रुपये के बीच की जो है इनकम स्टार्ट हो जाएगी 3 महीने के बाद। तो आप यूट्यूब पर अपनी तैयारी करते हुए घर पर थोड़ा टाइम निकाल कर रोज़ 1-2 वीडियो बना सकते हैं। 3 महीने में आप इतने पैसे कमाने लगेंगे। अनअकैडमी, आप अनअकैडमी के ऊपर भी स्टार्ट कर सकते हैं। अनअकैडमी ने भी एक ऐसा सिस्टम बना रखा है कि कोई भी वहाँ पर जाकर पढ़ा सकता है और जैसे ही आप वहाँ जाकर पढ़ाते हैं तो धीरे-धीरे आप जो है वहाँ पर भी गेन करने लग जाते हैं। तो आप घर पर रहकर अगर इनकम लेना चाहते हैं तो आप यूट्यूब और अनअकैडमी की तरफ जा सकते हैं एज ए टीचर। लेकिन अगर आप स्कूल्स के अंदर पढ़ाना चाहते हैं तो आपको इस टाइम पर जितने भी Private School हैं उनको कांटेक्ट करना पड़ेगा। Private School के अंदर अपने एरिया के आसपास के मिलो उनसे जाके, और उनसे मिलने के बाद you will get a chance definitely. क्योंकि टीचिंग लाइन में अगर आप गवर्नमेंट स्कूल की तरफ जाएंगे तो गवर्नमेंट स्कूल में एक तो आप, आप कॉन्ट्रैक्ट के बेस पर भी अप्लाई कर सकते हैं।
आप कॉन्ट्रैक्ट बेस पर अप्लाई कर सकते हैं गवर्नमेंट एग्जाम में, क्योंकि गवर्नमेंट एग्जाम जितने भी इंपॉर्टेंट होंगे CTET के बाद, वो निकलते ही, वो आते ही बहुत ज़्यादा टाइम में। क्या पता आप कब डी ट्रिपल एस बी आए, तो क्या आप डी ट्रिपल एस बी की नौकरी के ऊपर ही रहोगे? नहीं, आपको पैसे कमाने स्टार्ट करने पड़ेंगे। तो Private School के अंदर जाकर आपको एक्सपीरियंस गेन करना पड़ेगा। आप जब KVS के लिए अप्लाई करोगे और जब इंटरव्यू देने जाओगे तो उस टाइम पर अगर आपने Private School में पढ़ा रखा है और आपको एक्सपीरियंस है तो you will better know how to tackle that situation. उस सिचुएशन को कैसे टैकल करना है, you will be able to tackle that easily if you are already a teacher in private school. तो दोस्त ये कुछ ऑप्शन थे CTET को क्लियर करने के बाद अपने करियर को दिशा देने के, how to get a job के। लेकिन आप CTET के अलावा दूसरे TET एग्जाम भी क्लियर कर सकते हैं। अगर आपके मन में ना तो Private School है, ना आपके मन में यूट्यूब है, ना अनअकैडमी है और ना ही आपके मन में अभी पैसे कमाने की इच्छा है, तो ऐसे में क्या करें? तो ऐसे में तो बात और ईजी हो जाती है। आप UP-TET की तैयारी कर सकते हैं, अलग-अलग राज्यों के TET एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। बाकी आप एक टीचर हैं, आपने CTET क्लियर कर लिया है और आप कुछ भी, कोई भी बात मुझसे पूछना चाहते हैं, कोई भी सजेशन आप मुझसे लेना चाहते हैं, तो आप नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और यही राइट टाइम है, कभी तो हमें शुरुआत करनी ही पड़ती है। शुरुआत वाला पहला दिन तो कोई ना कोई आएगा ही, तो हमें वेट क्यों करना। CTET का रिजल्ट जैसे ही आएगा, जैसे ही आंसर की आएगी मैं आपको बताऊंगा। जैसे ही आप क्लियर करो अब की बार, कांटेक्ट करना आपको शुरू कर देना है अपने एरिया के जितने भी Private School हैं। हाथ पैर हमें मारते रहने हैं, क्योंकि दोस्त किस्मत का नहीं पता होता। एक आदमी की जॉब बिल्कुल नहीं लगती और दूसरा आदमी CTET क्लियर करते ही टीचर बन जाता है। ये पूरा का पूरा उसकी स्मार्ट चॉइसेस, ये पूरा का पूरा उसके सोचने के तरीके के ऊपर बेस्ड करता है कि उसे अब आगे अपनी लाइफ के साथ, अपने करियर के साथ क्या करना होता है। तो चलिए दोस्त, नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। I am connected with you, my name is Viplav Singh and I am your mentor for CTET and other TET exams like REET, UP-TET, Super TET. तो दोस्त मेरे साथ ज़रूर जुड़िएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, टेक केयर।